नमस्कार, इस वीडियो में आप Class9th Exam अप्रैल 2021 के मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पेपर के सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर 31 टू 40 को समझेंगे। आइए अब हम इन क्वेश्चंस को वन बाय वन सॉल्व करते हैं। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 31 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 31, तो क्वेश्चन नंबर 31 में है अर्धगोले का आयतन जिसकी त्रिज्या आर है वो होगा। अब हमें अर्धगोले के आयतन का सूत्र बताना है जब उसकी त्रिज्या आर है। तो अर्धगोले के आयतन का सूत्र होता है two by three pi R cube होता है। तो इस प्रकार हमने अर्धगोले का आयतन का सूत्र लिखा जब उसकी त्रिज्या आर है वो है two by three pi R cube. तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 31 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 32 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 32, लंबवृत्तीय शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है और उसकी ऊंचाई कितनी दे रखी है, 7 सेंटीमीटर। तो अब हमें मालूम है कि लंबवृत्तीय शंकु के आयतन का जो सूत्र होता है वो एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो अब हम इसमें मान रख देते हैं, एक बटा तीन पाई का मान बाईस बटे सात और आर हमारे पास कितने दे रखी है, छः सेंटीमीटर। तो आर स्क्वायर है तो ये दो बार आएगा, छः गुणा में छः और गुणा में हमारे पास क्या होगा, सात होगा। अब हम इसको हल करते हैं, सात से सात कट गया और हम सिक्स को थ्री से काटेंगे तो ये टू पर कट गया। तो ये हमारे पास कितना आ गया, टू की सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व। अब ट्वेल्व की हम ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर, टू ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर और टू हमारे पास कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स। तो इस प्रकार लंबवृत्तीय शंकु का आयतन जिसकी त्रिज्या छः सेंटीमीटर और ऊंचाई सात सेंटीमीटर है वो 264 सेंटीमीटर क्यूब है। इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 32 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 33 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 33, बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा जब उसकी त्रिज्या आर और ऊंचाई एच दी गई है। जब हमें उसकी त्रिज्या आर और ऊंचाई एच दी गई है तो बेलन के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi R R plus H होगा। तो इस प्रकार ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 33 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 34 को सॉल्व करते हैं। Question number 34, question number 34 में है एक घनाभाकार बर्तन 10 मीटर लंबा और 8 मीटर चौड़ा है, इसको कितना ऊंचा बनाया जाए कि इसमें 380 घन मीटर द्रव्य आ सके। तो अब हमें इस बर्तन के ऊंचाई ज्ञात करनी है जब इसमें 380 घन मीटर द्रव्य आ सके। अब हमें एक घनाभाकार बर्तन की लंबाई दे रखी है, वो कितनी दे रखी है, 10 मीटर दे रखी है। तो इसको हम एल मान लेते हैं। तो एल बराबर हमारे पास 10 मीटर है और चौड़ाई हम बी मानते हैं तो बी बराबर हमारे पास 8 मीटर है।
और जो ऊंचाई है वो एच है, वो हम मान लेते हैं, ये हमें ज्ञात करनी है। तो देखिए घनाभाकार बर्तन के आयतन का सूत्र होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई होता है। और हमें घनाभाकार बर्तन का आयतन कितना दे रखा है, 380 घन मीटर दे रखा है। तो इस प्रकार बराबर हम 380 रख लेते हैं। अब हम इसमें L और B का मान रख करके इसको हल करते हैं तो हमें H का मान मिलेगा। तो L बराबर हमारे पास कितना है, 10 मीटर है। तो 10 गुणा में B बराबर हमारे पास 8 है और H हमें ज्ञात करना है, बराबर 380 हो गया। तो H बराबर हमारे पास कितना हो गया, 380, और 10 और 8 है वो डिवाइड में चला जाएगा, 10 गुणा में 8, तो ये 0 से 0 कट गया। अब हम इसको 2 पे काटते हैं तो ये 4 दूनी 8 और 19 दूना 38 हो गया। तो ये आ गया हमारे पास उन्नीस बटे चार। तो अब हम इसको भाग देते हैं तो ये 4 पर जाएगा, पहले 4 चौके 16 हो गया, बच गए 3 हमारे पास, फिर दशमलव सात, सात चौके अट्ठाईस, फिर 2 बच गए बीस, चार पाँच बीस। इस प्रकार घनाभाकार बर्तन की ऊंचाई जो है वो 4.75 मीटर आई है। यह जो मान है वो ऑप्शन सी में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 34 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 35 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 35, क्वेश्चन नंबर 35 में है 20 के सभी संभव गुणनखंडों का माध्य होगा। अब हमारे पास संख्या 20 के सभी संभव गुणनखंड ज्ञात करके उसका हमें माध्य ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम 20 के सभी संभव गुणनखंड ज्ञात करते हैं। तो 20 के जो सभी संभव गुणनखंड कौन-कौन से होंगे, 20 है वो 1 से डिवाइड होता है, यानी 1 से विभाजित होता है, 2 से भी होता है, 3 से नहीं होता, 4 से होता है, 5 से भी होता है, 6 से नहीं होता, 7 से नहीं होता, 8 से नहीं होता, 9 से नहीं होता, 10 से होता है, और उसके बाद किससे होगा, 20 से होगा। तो इस प्रकार 20 के सभी संभव जो गुणनखंड हैं वो 1, 2, 4, 5, 10 और 20 आए हैं। अब हम इन संख्याओं का माध्य ज्ञात करेंगे। तो माध्य क्या होता है, उसको हम एक्स बार से डिनोट करते हैं। माध्य हम इस प्रकार ज्ञात करते हैं, जो हमें प्रेक्षण दे रखे होते हैं इन प्रेक्षणों का योग बटे में प्रेक्षणों की संख्या होती है। अब हम इन प्रेक्षणों का योग करते हैं, यानी एक जमा दो जमा चार जमा पाँच जमा दस जमा बीस और बटे में ये ये हैं कितनी संख्याएं, एक दो तीन चार पाँच छः हैं, तो बटे में छः कर देते हैं। अब हम इनको जोड़ते हैं तो एक में दो जोड़ेंगे तीन, तीन और चार हमारे पास सात और पाँच बारह और दस हमारे पास बाईस और बीस हमारे पास कितना आ गया बयालीस। तो बयालीस बटे छः हो गया। बयालीस को हम छः से काटेंगे तो ये सात पर कट गया। तो इस प्रकार एक्स बार यानी माध्य जो है हमारे पास सात आया है, तो ये हम यहाँ पर रख देते हैं। तो इस प्रकार 20 के सभी संभव गुणनखंडों का माध्य सात होगा। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 35 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 36 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 36, क्वेश्चन नंबर 36 में वर्ग 150 से 160 का वर्ग चिन्ह है। अब हमें वर्ग चिन्ह ज्ञात करना है, यानी हमें क्लास मार्क्स ज्ञात करना है। तो वो क्या होता है, ऊपरी सीमा जमा निम्न सीमा बटे में दो होता है। इसमें ऊपरी सीमा कौन सी है, 160 है, और निम्न सीमा कितनी है, 150 है। इन दोनों का योग करके हम दो से भाग दे दें तो हमें वर्ग चिन्ह मिल जाता है। तो देखिए ऊपरी सीमा 160 प्लस निम्न सीमा 150 अब बटे दो। तो देखिए ये कितनी है 160 और ये कितना है 150। 160 में 150 जोड़ेंगे तो हमारे पास 310 आएगा और बटे में दो है, तो 310 को हम दो से काटेंगे तो ये 155 पर कट गया। तो इस प्रकार वर्ग 150 से 160 का वर्ग चिन्ह 155 है। यह मान है वो ऑप्शन डी में दिया गया है। तो इस प्रकार ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 36 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 37 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 37, क्वेश्चन नंबर 37 में है, किसी कक्षा के 9 विद्यार्थियों की ऊंचाई सेंटीमीटर में दी गई है, इन आंकड़ों का माध्यक है। ये हमें 9 विद्यार्थियों की ऊंचाई दे रखी है, इसका हमने माध्यक ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमें दिए गए जो आंकड़े हैं इनको हमने आरोही क्रम या अवरोही क्रम में लिखना होता है। तो यहाँ पर हम इनको आरोही यानी बढ़ते क्रम में लिखते हैं। जिस आंकड़े का सबसे कम मान है वो सबसे पहले लिखेंगे। वो हमारे पास यहाँ पर 145 और ये हमारे पास क्या है 144। तो सबसे पहले जो आएगा वो हमारे पास 144, फिर हमारे पास 145, फिर हमारे पास कितना आएगा, अब 144 हो गया, 145, उसके बाद हमारे पास कितना आएगा एक सौ सैंतालीस आएगा। और ये हो गया हमारे पास एक सौ सैंतालीस के बाद हमारे पास क्या है 148 है। अब हमारे पास एक सौ उनचास आएगा, फिर हमारे पास है एक सौ उनचास के बाद 150 है, ये हो गया। उसके बाद हमारे पास है एक सौ बावन है और फिर हमारे पास है एक सौ पचपन और 160 होंगे। तो ये हमने इन आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखा। तो अब इनकी संख्या कितनी है, 9 है। गिनते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो इस प्रकार हमने दिए गए आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखा। यहाँ पर जो आंकड़ों की संख्या है वो 9 है, उसको हम एन मानते हैं। तो एन बराबर क्या है, 9 है, और ये क्या है, विषम है। तो जब आंकड़ों की संख्या विषम हो यानी प्रेक्षणों की संख्या विषम हो तो जो माध्यक होता है वो एन जमा एक बटा दोवां प्रेक्षण होता है। तो इस प्रेक्षण का जो मान होता है वही क्या होता है, माध्यक होता है। तो एन हमारे पास यहाँ पर कितना है, नौ है, तो यहाँ पर रख देते हैं। तो नौ जमा एक बटा दो, तो देखिए नौ में एक जोड़ेंगे तो हमारे पास कितना आ गया, दस। दस को हम दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच। तो इस प्रकार जो पांचवा प्रेक्षण होगा वही इन आंकड़ों का क्या होगा, माध्यक होगा। अब हम देखते हैं कि इनमें पांचवा प्रेक्षण कौन सा है। तो एक दो तीन चार पाँच, तो इस प्रकार पांचवें प्रेक्षण का मान एक सौ उनचास है। यही इन दिए गए आंकड़ों का क्या है, माध्यक है। यह जो मान है वो ऑप्शन सी में दिया गया है, तो इस प्रकार ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी एट को सॉल्व करते हैं। तो question number thirty eight, question number thirty eight में है, एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज खेली गई तीस गेंदों में छः बार चौका मारती है। चौका न मारे जाने की प्रायिकता होगी। हमें चौका न मारे जाने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो हमें प्रायिकता जब ज्ञात करनी हो तो उसका सूत्र होता है अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में परिणामों की कुल संख्या। तो हमारे पास परिणामों की जो कुल संख्या यानी खेली गई कुल गेंदें कितनी है वो हमारे पास तीस है, तो बटे में हमारे पास तीस आएगा। अब चौका न मारे जाने वाले गेंदों की जो संख्या है वो क्या होगी, अनुकूल परिणामों की संख्या होगी। बल्लेबाज द्वारा खेली गई कुल गेंदें तीस है और जिनमें से छः बार वो चौका मारती है, तो चौका न मारे जाने वाली गेंदों की संख्या कितनी हो जाएगी, हम तीस में से छः घटा देते हैं तो वो कितनी होगी हमारे पास चौबीस। तो इस प्रकार अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी आई है, चौबीस आई है। अब हम इसको हल करते हैं। ये दोनों छः पे कट रही हैं तो छः चौका चौबीस, छः पाँच तीस, तो ये हमारे पास चार बटे पाँच आई है। तो इस प्रकार प्रायिकता जो है वो चार बटे पाँच होगी। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी एट को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, किसी घटना के घटने की प्रायिकता के बीच होती है। अब इसमें क्या दे रखा है, जीरो और एक, बी में है माइनस एक और एक, सी में एक और दो और डी में है दो और तीन। तो क्या होती है, किसी घटना घटने की प्रायिकता होती है वो जीरो से एक तक होती है। और यहाँ क्या दे रखा है, जीरो और एक, तो ऐसा ये इस प्रकार ऑप्शन है वो गलत है। तो इसमें क्या होना चाहिए था, किसी घटना घटने की जो प्रायिकता है वो जीरो से एक तक होती है, तो यहाँ बीच में नहीं होना चाहिए था, क्योंकि जीरो क्या है, असंभव घटना है, यानी जो घटना घटित नहीं होती उसकी प्रायिकता जीरो होती है, और जो घटना घटित होती है उसकी प्रायिकता एक होती है, यानी ये संभव घटना होती है।
तो इस प्रकार किसी घटना घटने की प्रायिकता जीरो से बड़ी या इसके बराबर, यानी जीरो से लेकर के एक तक, यानी एक के बराबर या इससे छोटी, यानी किसी घटना घटने की जो प्रायिकता है वो जीरो या जीरो से बड़ी होती है और एक से एक के बराबर या उससे छोटी होती है, यानी जीरो से एक तक किसी भी घटना घटने की प्रायिकता हो सकती है। तो इस प्रकार इसके जो चारों ऑप्शन हैं वो गलत दिए गए हैं। तो इस प्रकार किसी घटना घटने की प्रायिकता जीरो से एक तक होती है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 39 को सॉल्व किया।
आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 40 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 40, एक पासे को एक बार उछाला गया, अभाज्य संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी। अब हमने एक पासे को एक बार उछालना है और उछालने के बाद अभाज्य संख्या प्राप्त करने की हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो जब हम एक पासे को एक बार उछालते हैं तो जो कुल संभव परिणाम होते हैं वो हमारे पास ये होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो इस प्रकार एक पासे को एक बार उछालने पर हमें परिणाम ये मिलते हैं। अब इनमें से अभाज्य संख्याएं कौन-कौन सी है, तो अभाज्य संख्या हमारे पास 2 है, 3 है, 5 है। अब हमें परिणामों की कुल संख्या मालूम होगी, वो हमारे पास 6 है, और अनुकूल परिणामों की संख्या भी हमें मालूम होगी, वो हमारे पास 3 है। अब हम अभाज्य संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात करते हैं। तो P ब्रैकेट अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता इस प्रकार होगी, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे परिणामों की कुल संख्या। तो अनुकूल परिणाम क्या है, जो अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य संख्याएं कितनी है हमारे पास, 1 2 3 हैं। तो इस प्रकार अनुकूल परिणामों की संख्या हमारे पास 3 होगी और परिणामों की कुल संख्या हमारे पास कितनी है, 6 है। इस प्रकार परिणामों की कुल संख्या हमारे पास 6 होगी। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। 6 को हम 3 से काटेंगे तो ये 2 पर कट गया। इस प्रकार एक पासे को एक बार उछालने पर अभाज्य संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता 1/2 है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 40 को सॉल्व किया। उम्मीद है इस वीडियो में समझाए गए question number 31 to question number 40 आपको समझ में आए हैं। समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही मैथ और रीजनिंग के वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल को सेलेक्ट कीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद।